हेलो बच्छों कैसे हो आप सब आशा करता हूँ कि आपको जो ये घर पर आपके विद्याले का अनुभव मिल रहा है आप उसे बहुत इंज्वाई कर रहे होंगे और इंज्वाईमेंट के साथ साथ आपकी पढ़ाई भी हो रही होगी आप सबी ने अपना कॉपी और कलम तो ले ही लिया होगा तो आएए देखते हैं आज के एपिसोड में हम क्या पढ़ेंगे आज के एपिसोड में हम कक्षा ग्यारह में Chemistry यानि की रसायल विज्ञान में परमानु की संगरचना के बारे में जानेंगे यानि Structure of Atom के बारे में पढ़ेंगे उसके बाद बच्चों हम भौतिकी यानि की Physics में Motion in Straight Line के बारे में जानेंगे यानि की सीधी रेखा में गती बच्चों उसके बाद हम जो जीवनी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की देख रहे थे उसको और आगे देखेंगे और उनके बारे में कुछ और बाते जानेंगे उसके बाद कक्षा 12 की पढ़ाई शुरू करते हुए हम केमिस्ट्री में विलेर यानि की सॉल्यूशन्स पार्ट को पढ़ेंगे और आज के एपिसोड में सबसे आखिरी में हम फिजिक्स का पार्ट वैद्योतावेश तथा छेत्र का भाग देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज के एपिसोड को नमस्कार दोस्तों आज के इस अध्याय में आपका स्वागत है आज हम रसायन विज्ञान की पक्षा ग्यार्वी का पार्ट नमबर दो पढ़ेंगे जिसका नाम है प्रमानु की सरचना भाग दो तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज के इस अध्याय में हम क्या पढ़ेंगे आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रमानु का थॉमसन मोडल उसके बाद हम पढ़ेंगे रदरफोर का नाभिक्या प्रमानु मोडल और आखिर में हम पढ़ेंगे समस्थानिक एवं समभारिक तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपने आज के पहले विश्य से प्रमानू का थॉमसन मोडल जेजे थॉमसन ने प्रमानू का मोडल दिया जिसे प्लंपोडी मोडल के नाम से भी जाना जाता है इस मोडल के नुसार प्रमानू धनावेशित प्रदात से बना हुआ है जिसके अंदर रिनावेशित इलेक्ट्रॉन बिखरे होते हैं जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं तो चलिए देखते हैं इस मोडल के कुछ निशकर्ष प्रमानू के बीतर होता है दूसरा प्रमानू से भी छोटा कन प्रदर्द्टि में होता है तीसरा प्रमानू को भी वाजित किया जा सकता है तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस मोडल के कुछ कमियां यह मोडल यह समझाने में विफल रहा कि प्रमाणू के अंदर धनावेश इलेक्ट्रोन को कैसे बंदे रखता है दूसरा इस मोडल ने प्रमाणू के नाविक के बारे में भी नहीं बताए तो इसी के साथ प्रमाणू का थौंसन मोडल यहीं पर समाप्थ होता है चलिए बढ़ते हैं अपने अगले विशे की दरफ रदर फोड का नाविक्क्य प्रमाणू मोडल उससे पहले हम पढ़ेंगे रदर फोड का अलफा कन प्रकिर्नल प्रयोग रदर फोड के प्रयोग के अंतरगरत लगबग दो हजार प्रमाणू की मोटाई की एक पतली स्वन प्रत पर छोटे धना वेशित अलफा कनों की बुचार की गिए जैसा की आप इस चित्र में देख रहे हैं यहाँ पर अलफा कन का सकीर्य सोत्र कुछ अलफा कन ठैक रहा है स्वन पत्र के उपर आईए देखते हैं इस परयोग की क्या-क्या अवलोकन थी पहली अधिकांच अलफा कन स्वन पत्र से अविशेपित होकर गुज़र दूसरी, बहुत कम अलफा कन टकरा कर वापस लोट गए यानी 180 डिगरी द्वारा विशेपित होई तीसरी, कुछ अलफा कन ऐसे थे जो छोटे कौन से अविशेपित होकर गुज़र चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस मोडल के निश्कर्ष पहला, एक प्रमाणू में एक धना देशित नाबिक होती है जिसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन गुमते हैं दूसरा, इलेक्ट्रॉन और नाबिक, कोलंडिक अकर्शन के बल द्वारा आपस में बंदे होते हैं जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं यहां पर एक नाबिक जो की प्रमाणू के पिल्कुल बीचों बीच है और उसके उपर धना देशित आवेश है दूसरी तरफ इलेक्ट्रॉन जिसके उपर रिनात्मत आवेश है वो उस नाबिक की उपर और्बिट में चारों तरफ चक्कर लगा रहा है दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस मोडल की कुछ कमिया पहली यह प्रमाणू की इलेक्ट्रॉनिक सरजना के बारे में कुछ नहीं बता पाया था दूसरी यह स्पेक्ट्रा की लाइन की व्याख्या नहीं कर सकता तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले विश्य की दरफ प्रमाणू संख्या प्रमाणू में प्रोटॉन की संख्या को उसकी प्रमाणू संख्या कहा जाता है यानि की प्रमाणू संख्या बराबर होती है कुल प्रोटॉन की संख्या के चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं द्रव्यमान संख्या प्रमानों में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को इसका द्रव्यमान संख्या कहा जाता है यानि की द्रव्यमान संख्या बराबर होती है प्रोटॉन की कुल संख्या जमा न्यूट्रोन की कुल संख्या के तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले विश्य की तरफ समस्थानिक समस्थानिक एक तत्व के वो प्रमाणु होते हैं जिनकी प्रमाणु संख्या समान होती है मगर द्रव्यमान संख्या भिन होती है एक ही तत्व के समस्थानिक एक दूसरे से केवल न्यूट्रोन की संख्या में भिन होते हैं आईए देखते हैं समस्थानिक के उधारण। हाइड्रोजन के समस्थानिक दोस्तों प्रकर्टी में हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक पाए जाते हैं। पहला प्रोटियम, दूसरा ड्यूटीरियम और तीसरा ट्रीटियम। आईए इनके बारे में जानते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं प्रोटियम की प्रमानु संख्या एक होती है और द्रव्यमान संख्या भी एक होती है ड्यूटीरियम की प्रमानु संख्या भी एक होती है जबकि द्रव्यमान संख्या दो होती है डीटियम की प्रमानु संख्या भी एक होती है लेकिन द्रवयमान संख्या तीन होती है यानि की प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ड्रीटियम तीनों की प्रमानु संख्या एक ही है जबकी द्रवयमान संख्या अलग है इसलिए इन्हें हाइड्रोजन के समस्थानिक कहते हैं चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं समभारिक अलग-अलग प्रमानू संख्या वाले अलग-अलग तत्वों के प्रमानू जिनका द्रव्यमान संख्या एक ही है उन्हें समभारिक कहा जाता है उधारन के तोर पर सल्फर, क्लोरीन, केल्शियम इन सभी की द्रब्वेवन संख्या बराबर है इसलिए इनको संभारिक कहते हैं चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने आकरी विश्य के तरफ संस्थानिक एवं संभारिक के बीच अन्तर संस्थानिकों की प्रमानू संख्या समान होती है जबकि संभारिकों की प्रमानू संख्या बिन होती है समस्थानिकों की द्रव्यवान संख्या भिन होती है जबकि समभारिकों की द्रव्यवान संख्या समान होती है समस्थानिकों में प्रोटॉन की संख्या समान होती है जबकि समभारिकों में प्रोटॉन की संख्या अलग होती है तो दोस्तों इसी के साथ ये अध्याय यही पल समाप्त होता है आईए देखते हैं हमने आज क्या क्या पड़ो इस रीडियो में हमने सीखा प्रमाणू का थॉमसर मोडल इस मोडल को प्लंप वूडिंग मोडल के नाम से भी जाना जाता है इस मोडल के नुशाल प्रमाणू धनावेशित प्रदात से बना हुआ है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन होते है उसके बाद हमने बढ़ा रगर फोर्ड का नाविक्य प्रमाणू मोडल यह मोडल थॉमसर मोडल की कमियों को पूरा करता था और इसके अंदर हमने यह जाना कि इलेक्ट्रॉन नाविक के चारों तरफ और्बिट में चक्कर लगाता है उसके बाद हमने पढ़ा समस्थानिक एवं समभारिक तो चलिए देखते हैं कि अगले वीडियो में हम क्या सीखेंगे अगरे वीडियो में हम पढ़ेंगे विद्यूत चुम्बकिय विकिर्णों की तरंग सिधान इसके अंदर हम अलग-अलग तरंगों के बारे में जानेंगे और उनसे जोड़ी कुछ उनकी विशेष्ताओं के भी जैसे की तरंग देरधय, आवरिती और आया उसके बाद हम पढ़ेंगे प्लांप का क्वांटम सिधान यहां पर हम महान्वे ज्यानिक प्लांप द्वारा दिये गए उर्जा के सूत्र के बारे में जानेंगे तब तक आप इस वीडियो में दिये गए प्रश्नों का अभ्यास कर लीजिएगा धन्यवाद झाल नमस्कार दोस्तों आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा ग्यारवी के भौतिकी का अध्याए सरल रेखां में गती भाग चाल तो शुरू करने से पहले आईए एक बार नजर डालते हैं कि आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं तो हम शुरू करेंगे ग्राफ द्वारा वेग तथा विस्थापन ग्याद करने की विधी से उसके बाद हम पढ़ेंगे प्रत्थम तथा दुत्तिय शुद्गति की संबंधित समी करन तो चलिए शुरू करते हैं ग्राफ द्वारा वेग ज्याद करने की विधी इसके लिए तवरण तथा समे ग्राफ की आवशक्ता होती है वेग का मान तथा समे ग्राफ के वक्र के तहट कुल शेत्रफल के मान के बरावर होता है मतलब हमें वेग ज्याद करने के लिए तथा समे के ग्राफ की जरूत होती है जिसको एंग्लिश में कहते हैं एक्सिलरेशन वर्सेस टाइम ग्राफ और फिर वेक का मान ग्याद करने के लिए ग्राफ के वक्र के नीचे कुल शेत्रफल का मान ग्याद करते हैं और यही शेत्रफल का मान वेक के बराबर होता है तो चलिए आगे चलते हैं और इसे और विस्तार से समझते हैं चलिए हम एक शैतिज अक्ष लेते हैं जो की समय का अक्ष है जिसको T से रिप्रेजेंट किया है और साथ ही हम एक उर्दवाधर अक्ष लेते हैं जो की तोरण का अक्ष है जिसे A से रिप्रेजेंट किया है शैतिज अक्ष को इंग्लिश में कहते हैं horizontal axis और उर्दवादर अक्ष को vertical axis अब हम यहाँ पर graph को draw करते हैं जो कुछ इस तरह से है अब वे ग्याद करने के लिए इस वक्र के नीचे कुल शेत्रफल जितना है उसका मान ग्याद करते हैं इसके लिए हम graph के अंतिम बिंदू से एक लमववत रेखा कीशते हैं जो समय के अक्ष को एक बिंदू पर काटती है और इस तरह हम यह शेत्रफल को दिखा सकते हैं और हम कह सकते हैं वी मतलब वे बराबर वक्र के नीचे का कुल शेत्रफल तो चलिए अब आगे चलते हैं और graph द्वारा विस्थापन ग्याद करने की विधी पढ़ते हैं इसके लिए वे तथा समय graph की आवे शक्ता होती है विस्थापन का मान वे तथा समय graph के वक्र के तहत कुल शेत्रफल के मान के बराबर होता है मतलब विस्थापन का मान ग्याद करने के लिए हम वे तथा समय graph ट्रॉ करते हैं वे तथा समय graph को इंग्लिश में कहते हैं velocity versus time graph अब इस graph के वक्र के नीचे के कुल शेत्रफल का मान ग्याद करते हैं और शेत्रफल के इसी मान को हम विस्थापन कहते हैं और इस तरह graph द्वारा विस्थापन का मान ग्याद किया जा सकता है तो चलिए आगे चलते हैं और इसे विस्थाड से समझते हैं मान लिजे हम एक शैतिज अक्ष खींसते हैं जो कि समय का अक्ष है और इसी तरह हम एक उर्दवादर अक्ष खींसते हैं जो कि वेक का अक्ष है और हम एक ग्राफ ट्रॉ करते हैं जो कुछ इस तरह से है अब विस्थापन ग्याद करने के लिए हम इस ग्राफ के अंतिम बिंदू से एक लमववत रेखा खीशते हैं समय के अक्षपर और अब इस आकरती के अंदर जो शेत्रफल है वो विस्थापन के बराबर होता है वक्र के नीचे का कुल शेत्रफल तो चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रथम शुद्ध गति की संबंधित समीकरण पे नज़र डालते हैं यह समीकरण प्रारंभिक वेग, अंतिम वेग, समय और तुरण के बीच के संबंध को दर्शाती है जैसा कि आप पिछली विडियो में इस समीकरण के बारे में पढ़ चुके हैं इसका सूत्र होता है V बराबर U प्लस 80 जहां V अंतिम वेग है, U प्रारंभिक वेग है, A तुरण है, तथा T समय है और इसी को हम प्रथम शुद्ध गति की संबंधित समीकरण कहते हैं इस समीकरण को हम इस परकार भी लिख सकते हैं, जो की है V-U बराबर 80 तो चलिए, अब हम आगे चलते हैं और इसके लिए एक उधारण पढ़ते हैं मानते हैं एक कण गतिमान है, जिसका प्रारंभिक वेग है, U बराबर 10 मीटर पर सेकेंड अंतिम वेग है, V बराबर 30 मीटर पर सेकेंड और कुल समय है, 40 सेकेंड मतलब 40 सेकेंड के समय अंतराल में कण का वेग 10 मीटर पर सेकेंड से बढ़कर 30 मीटर पर सेकेंड हो जाता है तो वेग परिवर्तन हो रहा है, इसलिए यहाँ पर कण में तौरण भी होगा, क्योंकि तौरण होता है वेग परिवर्तन की दर तो चलिए हम यहाँ पर तौरण का मान ग्याद करते हैं जिसके लिए हम प्रतम शुद्ध गती की समबंदित समीकरण का प्रयोग करते हैं जो कि इस प्रकार है, वी बराबर यू प्लस एटी, जहाँ पर वी अंतिम वेग है, यू प्रारंभिक वेग है, ए तौरण है, तथा टी समय है तो चलिए, अब हम यहाँ पर सभी चरों के मान रखते हैं, जो कि इस प्रकार से हैं, 30 मीटर पर सैकेंड बराबर 10 मीटर पर सैकेंड प्लस एगुणा 40 सैकेंड अब इसे हल करने के लिए, 10 मीटर पर सैकेंड को लेफ्ट हैंड साइड ले जाते हैं, जिससे हमें मिलता है, 30 मीटर पर सैकेंड माइनस 10 मीटर पर सैकेंड बराबर 1 गुणा 40 मीटर पर सैकेंड और इसे हल करने पर मिलता है, एक गुणा 40 मीटर पर सैकेंड बराबर 20 मीटर पर सैकेंड जिसे हल करने पर हमें मिल जाता है, ए बराबर 0.5 मीटर पर सैकेंड स्क्वाइर और यही त्वरण का मान है, तो इस तरह प्रिथम शुद्ध गति की सम्बंदित समीकरण का प्रयोग करके हमने त्वरण का मान ग्यात किया, तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और दुतिय शुद्ध गति की सम्बंदित समीकरण को पढ़ते हैं, इसके लिए हम एक शैतिच अक्ष खींसते हैं, जो की समय का अक्ष है, और साथ ही एक उर्दवादर अक्ष खींसते हैं, जो वेग का अक्ष है अब यहाँ पर हम समय और वेग के बीच एक ग्राफ खींसते हैं, जो कुछ इस तरह से है, अब दुतिय शुद्ध गति की सम्बंदित समीकरण निकालने के लिए, हम इस ग्राफ के अंडर शेत्रफल कैलकुलेट करते हैं, और जो की विस्थापन होता है, तो चलिए देखत हैं किस तरह से, ग्राफ के अंतिम बिंदू से एक लंबबत रेखा कीची जाती है, जो समय के अक्ष को एक बिंदू पर काटती है, अब इस आक्रती के अंदर कुल शेत्रफल जिसको नीरे रंग से दिखाया गया है, इसका मान विस्थापन के मान के बराबर होता है, तो चल आज़िए, अब आगे देखते हैं, मूल बिंदू से ग्राफ के अंतिम बिंदू तक किस समय को हम टी से प्रदर्शित करते हैं और इसी तरह हम उर्दवादर अक्ष पर ग्राफ जहां से शुरू हुआ है उस पॉइंट को यू तथा ग्राफ के अंतिम बिंदू को वी से प प्रारंभिक वेग और वी है अंतिम वेग अब इसका कुल शेत्रफल निकालने के लिए हम इस आकरती को दो आकरतियों में बांट देते हैं जिसमें पहली आकरती है एक आयत और दूसरी आकरती है एक त्रिभुज कुल शेत्रफल का मान आयत के शेत्रफल तता त्रिभुज के शेत्रफल के योग के बराबर होता है चलिए इसे गणेतीय रूप में लिखते हैं जहां हम देखते हैं ए बराबर एवन प्लस एटू जहां पर कैपिटल ए है कुल शेत्रफल एवन है आयत का शेत्रफल तथा एटू है त्रिभुज का शेत्रफल तो यहां पर आयत का शेत्रफल हो जाएगा यू इंटू टी और त्रिभुज का शेत्रफल हो जाएगा हाफ वी माइनस यू इंटू टी जोंकि वी माइनस यू त्रिभुज की हाइट है तो इसमें यहां लिखा गया है capital A बरावर ut plus half v minus u into t अब जैसा कि पिछली समीकरण में आपने पढ़ा था कि v minus u बरावर होता है 80 के तो इसे हम लिख सकते हैं a is equal to ut plus half 80 square कुल शेत्रफल विस्थापन के बरावर होता है इसलिए हम इसे लिख सकते हैं विस्थापन यानि x बरावर ut plus half 80 square और यही हमारी दुतिये शुद्ध गदी की सम्बंदित समीकरण है तो चलिए अब हम आगे चलते हैं और इसका उधारण देखते हैं उधारण में हम मानते हैं कि यदि कोई कण एक गदी की अवस्था में है और उसका प्रारंभिक वेग है यू बरावर 10 मीटर पर सेकंड कुल समय है टी बरावर 40 सेकंड और तुरण है 0.5 मीटर पर सेकंड इसको है हमें ग्याद करना है कि कण के विस्थापन का मान क्या होगा तो कण के विस्थापन का मान ग्याद करने के लिए हम दूतिय शुद्गति की सम्मंदित समीकरण का प्रियोग करते हैं जो कि इस प्रकार है एक्स परावर यूटी प्लस हाफ एटी स्क्वेर जहां पर एक्स है विस्थापन यू है प्रारंभिक वेग टी है समय और ए है तुरण तो चलिए हम सभी चरों के मान रखते हैं और देखते हैं कि विस्थापन का मान हमें क्या ग्यात होता है तो हमें समीकरण मिलती है एक्स बराबर दस मीटर पर सेकंड गुणा चालिस सेकंड प्लस एक बटे दो 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वेर गुणा चालिस सेकंड का होल स्क्वेर इसे हल करने पर मिलता है 400 मीटर प्लस 400 मीटर बराबर 800 मीटर तो हमें मिलता है X बराबर 800 मीटर जो की विस्थापन का मान है तो इस तरह दुतिय शुद्गति की सम्बंदित समीकरण का प्रियोग करके हमने विस्थापन का मान ग्याद किया तो चलिए अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि आज की विडियो में हमने क्या-क्या सीखा तो आज हमने सबसे पहले सीखा ग्राफ द्वारा वेक तथा विस्थापन ग्याद करने की विदी उसके बाद हमने पढ़ा प्रथम शुद्गती की सम्बंदित समीकरण के वारे में तथा सबसे अंत में हमने पढ़ी द्युतिय शुद्गती की सम्बंदित समीकरण तो चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं कि अगली विडियो में हम क्या सीखने वाले हैं तो अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे एक समान तुरण से गतिमान वस्तू की तृतिय शुत गति की संबंधी समी करण धन्यवाद करता है हुआ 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 है हुआ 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 है जीवनी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की देख रहे थे उसको और आगे देखेंगे और उनके बारे में कुछ और बाते जानेंगे रेटो पे काम करते हुए दो एहम वाकियात हुए पहला तो ये था कि अपने देश में पहली बार स्पेस रिसर्च का दस साला प्रोग्राम तयार हुआ जिसके आथर थे प्रोफेसर सारवाई मेरे लिए वो एक ऐसा रुमानी मैनिफेस्टो था जैसे स्पेस से इश्च करने वाले किसी शायर की रुमानी नजब हो जैसे कोई अपने देश के आसमान से इश्च करने लगा हो और दूसरा वाकिया मिनिस्ट्री आफ डिफेंस में मिसाइल पैनल का तियार होना नाराइनन और मैं हम दोनों उस पैनल के मेंबर थे उस वक्त तक भविश की आने वाली एसल वी सैटिलाइट लाँच वेहिकल का नाक नक शाब ही तियार हो चुका था प्रोफेसर सारा भाई अपने देरीना खाब को ताबीर देने के लिए कुछ और साथियों का चुनाओ कर चुके थे मैं खुद को खुशकिसमत समझता हूं कि मुझे उस प्रोजेक्ट का लीडर चुना गया उस पर प्रोफेसर सारा भाई ने मुझे एक और समयदारी भी सौंपी कि लाँच की चौती स्टेज मैं ही डिसाइन करूं ये मामूल था मेरा आलत थी कि हर मिसाइल पैनल की मीटिंग के बाद मैं जाकर प्रोफेसर सारा भाई को पूरी तफसील पूरी रिपोर्ट देता था डेली में ऐसी ही एक मीटिंग के बाद 23 दिसंबर 1971 को मैं ट्रिवेंदरम लौट रहा था और उस दिन प्रोफेसर सारा भाई थुमबा मैं SLV का मौाइना करने के हुए थे डेली एरपोर्ट के लाउंच से मैंने उन्हें फोन किया पैनल मीटिंग की तफसील बताई प्रोफेसर सारा भाई ने मुझे कहा कि मैं ट्रिवेंदरम एरपोर्ट पर उनका इंतजार करूँ मैं जब त्रिवेंदरम पहुँचा तो फिजा में एक मातम बिछा हुआ था मुझे खबर दी गई कि प्रोफेसर सारा भाई ने ही रहे चंद गंटे पहले दिल का दौरा पढ़ने से उनका इंतकाल हो गया मैं थर्रा के रह गया चंद गंटे पहले ही तो मैंने उनसे बात की थी मेरे लिए वो बहुत बड़ा सद्मा था प्रोफेसर सारा भाई मेरी नजर मैं इंडियन साइंस के राष्टर पिता है जैसे राष्टर के पिता महातमा गांदी है उन्होंने अपनी टीम से रहनुमा पैदा किये और खुद अपने अमल से उनके लिए मिसाल साबित हुए कुछ हरसा प्रोफेसर एम जी के मैनन ने स्पेस रिसर्च का काम संभाला बिलाखिर प्रोफेसर सतीश धावन को इंडियन स्पेस रिसर्च और्नाइजेशन इसरो की समयदारी सौंप दी गई तुमबा का पूरा कॉंप्लेक्स एक बड़े पैमाने पर स्पेस सेंटर बना दिया गया और विक्रम सारा भाई स्पेस सेंटर वी-S-S-C का नाम दिया गया जिसने वो सेंटर काइम किया था उसी के नाम से उस जगा की शर्दान जली पेश की गई मशूर मेटलरजिस्ट डॉक्टर ब्रम परगाश वी एस एस सी के पहले डिरेक्टर मुकरर हुए कोई भी शखस अपनी जिम्मेवारी में तभी कामयाब हो सकता है अगर वो बारसूख हो, मौतबर हो और अपने फैसलों के लिए उसे सही हद तक आजादी हो शायद निजी जिन्देगी में भी तसली का यही एक रास्ता है आजादी और जम्मेवारी एक साथ हो तभी वो तसकीन और खुशी का बाइस हो सकती है और जाती आजादी हासल करने के लिए मैं दो रास्ते तजवीज कर सकता था जो मैंने अफ्तियार किये पहले तो यह कि अपनी तालीम और तर्बियत को बढ़ावा दो इल्म नौलिज बड़ा कारामद हथियार है बहुत काम आता है इल्म जतना ज्यदा होगा उतनी ज्यदा आजादी के हकदार होगे इल्म वो पूझी है जो कोई छीन नहीं सकता टीम की रहनुमाई तभी मुम्किन है अगर आपकी जानकारी मुकमल हो अप्टुडेट हो कामयाब रहनुमा बनने के लिए जरूरी है कि दिन का काम जो खत्म हो आप पिछले काम का जाइजा ले अगले दिन के काम की तैयारी करें दूसरा तरीका यह है कि अपने काम को अपना फखर समझें गर्व समझें और जरूरी है कि अपने अंदर की शक्ती की सही जानकारी हो जो करो उस पर यकीन रखो या जिस पर यकीन हो वो ही करो वरना दूसरों के इमान का शिकार बनते रहोगे नमस्कार दोस्तों आज हम विल्यन का चौथा भाग शुरू करने जा रहे हैं वीडियो को शुरू करने से पहले आज ये देखते हैं कि आज की इस वीडियो में हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे सबसे पहले हम अनुसंख्या गुणधर्म के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम असामान्य मोलर दरवेमान के बारे में पढ़ेंगे तो आज ये शुरू करते हैं अनुसंख्या गुणधर्म से अनुसंख्या गुणधर्म क्या होता है अनुसंख्या गुर्धर्म वो गुर्धर्म होता है जो सिर्फ कड़ों की संख्या पर निर्भर करता है उसे अनुसंख्या गुर्धर्म कहते हैं अनुसंख्या गुर्धर्म चार प्रकार की होते हैं पहला जो होता है उसे कहते हैं वाश्पदाप का आपेकशिक अवनमन, दूसरा जो होता है उसे कहते हैं क्वथनांग का उन्मेन, तीसरा जो होता है उसे कहते हैं हिमांग का अवनमन, और जो चौथा होता है उसे कहते हैं परासरन दाव. शुरू करते हैं वाश्पदाब का आपेक्शिक अब्नमन से देखिए वाश्पदाब का जो आपेक्शिक अब्नमन होता है उसके लिए जो समीकरन होता है वो कुछ इस प्रकार होता है डेल्टा P1 बराबर P01 X2 जो P01 है वो उस अव्या का वाश्पदाब होता है डेल्टा P1 जो है वो आपेक्षिक अवनवन है और X2 जो है वो विलायक का मोल अंच है आईए बढ़ते हैं आगे क्वाथनांक का उन्यन क्वाथनांक का जो उन्यन होता है वो कुछ इस्तकार है डेल्टा T B बराबर K B गुणा M यहाँ पर M जो होता है वो विले की मोललता है और K B जो है वो क्वाथनांक उन्यन स्तिरांक है आप इन चीज़ों को अपनी कॉपी में लिख लीजेगा ये बहुत जरूरी चीज़े हैं डेल्टा टीवी जो है वो क्वतनांग का उन्नैन होता है क्वतनांग के उन्नैन पर काफी प्रश्ण पूछ लिए जाते हैं परिक्षा में तो आप इस टॉपिक पर कुछ प्रश्ण हल कर लीजेगा अब आगे बढ़ते हैं हिमांग का अवनमन हिमांग का अवनमन होता है डेल्टा टीव बराबर के एफ गुणा एम यहाँ पर डेल्टा टीव हिमांग के अवनमन को दर्शाता है जो एम है वो विलेय की मोललता है और के एफ जो है वो हिमांग का अवनमन स्तिरांग है यह था हिमांग का अवनमन यह भी बहुत जरूरी टॉपिक है आप इस पर कुछ प्रश्ण कर लीजेगा अब बात करते हैं हमारे चौथे और आकरी अनसंख्या गुरधन्म की जिसका नाम है परासरण अंग्रेजी में परासरण को ओस्पोंसिस भी कहते हैं परासरण में क्या होता है एक जगह विलियन होता है और दूस्ती जगह विलायक होता है बीच में एक अर्द पराग्य जिल्ली मौजूद होती है इस अर्द पराग्य जिल्ली का काम क्या होता है यह कुछ कणों को अपने से जाने देती है और कुछ कणों को रोक देती है जब अर्द पराग्य जिल्ली विल्यन और विलायक के बीच में लगी होती है तो विलायक का प्रवा विलियन की तरफ होने लगता है विलायन के इस प्रवा को परासरन कहते हैं या फिर आस्मोसिस कहते हैं तो यह होता है परासरन अब जानते हैं परासरन दाब क्या होता है हमारे पास तिनी तरह की अवस्ताएं है पहली अवस्ता होती है जब कोई दाब नहीं लग रहा होता कोई दाब नहीं लग रहा होता भार से उस समय क्या होता है जो अर्द पराग जिल्ली है जिसको हम अंग्रेजी में सेमी परिमेबल मेंब्रेन भी कहते हैं उस से विलायक विलियन की तरफ जाने लगता है और उस दाब को लगाते ही वो जो विलायक विलियन की तरफ आ रहा था वो आना बंद कर दे उस दाब को कहते हैं परासरन दाब या फिर अंग्रेजी में उसे आस्मोटिक प्रेशर भी कहते है तो Osmotic Pressure या परास्रन दाब वो दाब होता है जिसको लगाते ही जो विलायक का प्रवा है वो रुख जाए उसे परास्रन दाब कहते हैं यह दूसरी अवस्ता थी तीसरी अवस्ता वो होती है जब जो हमारा दाब लग रहा है वो परासरेंड दाब से अधिक लग रहा है जब दाब परासरेंड दाब से अधिक लगने लग जाए तो उस अवस्ता में क्या होता है विलियन में से विलायक के कंड बाहर की तरफ जाने लगते हैं तो इसे कहते हैं परासरन दाफ और जो आखरी वाला मैंने आपको मामला बताया, वह मामला हम पानी को शुद्ध करने में इस्तेमाल करते हैं, उसे हम अंग्रेजी में reverse osmosis कहते हैं, तो यह था परासरन दाफ, अब देख लेते हैं परासरन दाफ का सूत्र, तो परासरन दाफ का सूत्र होता है, पाई is equal to CRT, यहाँ पर C जो है वो मोलरता है, आर जो है वो गैस नियतांक है, और T जो है वो तापमान है, तो यह परासरन दाफ का सूत्र होता है, अब हम बात करते हैं, असमान्य मोलर द्रव्यमान की, अभी तक हमने जितनी भी अनुसंख्या गुणधर्म के बारे में पड़ा, उसमें हमने बस एक चीज़ को ध्यान में नहीं रखा, जैसे हमारा केसील है, तो केसील को जब हम पानी में डालेंगे, तो केसील जो है, वो के पलस और सील माइनस में टूड जाता है, लेकिन हमने अभी तक इन सब चीज़ों को नकारा है, और इससे जो हमारी अनुसंख्या गुणधर्म की जो भी वैल्यू आई है, वो सारी गलत हो जाएंगी, क्यों ऐसा होगा, क्योंकि जैसे हम केसील के लिए अनुसंख्या गुणधर्म निकालते हैं, तो हमने ये चीज़ पड़ी कि अनुसंख्या गुणधर्म कणों की संख्या पर निर्भर करती है, तो केसील तो एक कण है, हमने उस एक कण को लेखर ही उस अनुस के लिए अनुसंख्या गुर्धर्म निकालना होगा जो हमने नहीं किया और जो की गलत है तो असमान्य मोलर द्रव्यमान इसी चीज़ को सही करता है आई बराबर समान्य द्रव्यमान भागा असमान्य द्रव्यमान आई को वॉन्ठाफ गुनत कहते हैं हमने अभी तक जितनी अनुसंख्या गुर्धर्म निकाला है उसमें इस आई को गुणा करना होगा और उससे जो अनुसंख्या गुर्धर्म की जो भी वैल्यू आएगी वह हमारा सही उत्तर होगा तो यह होता है असमान्य मोलर द्रव्यमान आई या वीडियो के अंत में आ गए हैं हम लोग तो अनुसे बाद हमने असमान्य मोलर द्रव्यमान पड़ा मैं अमीद करता हूँ आपको मेरी बताई हुई चीजां समझ आई होंगी और मैं आपको यह सुझाब दूंगा कि आप यह सब चीजें NCRT रसाइन विज्ञान भाग एक से पढ़ लीजेगा और कुछ प्रश्न भी ह खल कर लीजेगा धन्यवाद दोस्ते हेलो दोस्तों वेलकम तो दिस फिजिक्स वीडियो लेक्चर फ्रेंड्स अभी तक हम चैप्टर वन वेदित आवेश्ट तथा शेत्र के साथ भावों को पड़ चुके हैं आज हम इसका आठवा भाग समझेंगे और इस आठवे भाग में हम समझेंगे कि जब किसी द्विद्रूप को किसी एक समान भाहिय शेत्र में रखा जाता है तो वो किस तरह से बिहेव करता है यानि एक समान भाहिय शेत्र में द्विद्रूप दोस्तों इसी समझने के लिए सबसे पहले मान लेते हैं कि यहाँ पर एक समान वैद्यूत शेत्र ई कुछ इस दिशा में फ्लो कर रहा है अब हम इसमें किसी एक विद्यूत द्विद्रूप को रखते हैं यहां पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह द्विद्रुः विद्युद्शेत्र की दिशा में न होकर कुछ टेड़ी रखी है इसकी अलग-अलग स्थिति के बारे में हम बाद में विचार करीगे अभी अगर हम देखें तो यह पाते हैं कि द्विद्रुः अपनी प्रारंबे की स्थिति में बदलाव लाती है और विद्युद्शेत्र की दिशा में गूम जाती है यानि हम कह सकते हैं कि किसी एक समाग बाहे शेत्र में विद्युद द्विद्रूप स्वयम को विद्युद शेत्र की दिशा के अनुदिश कर लेते हैं आए समझते हैं कि आखिर ऐसा होता क्यों है मान लीजिये कि यहाँ पर एक विद्युज़ शेत्र कुछ इस दिशा में है जिसमें हमने एक दुईद्रुब रखा है जिसमें धनात्मक आवेश बिंदु A तथा रिनात्मक आवेश बिंदु B पर रखा है दोस्तों यहाँ पर हमने केवल विद्युद्शेत्र की दिशा को दर्शानी के लिए एक ही एरो बनाया है अब जैसे कि हम जानते हैं कि धनात्मक आवेश विद्युद्शेत्र की दिशा में जाना चाहेंगे क्योंकि विद्युद्शेत्र एक धनात्मक आवेश से ही उत्सर्जित होता है और दो समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्शित यानी रिपेल करते हैं यानी बिंदू A या धनात्मक आवेश पर लगने वाला बल होगा प्लस QE जबकि विंदू B पर रखा रिनात्मक आवेश विद्युद्शेत्र की दिशा की विप्रीप यानी नीचे की ओर जाएंगे और इस आवेश पर लगने वाला बल का परिमान होगा रिनात्मक QE अब दोस्तों जैसा की हम जानते हैं कि किसी निकाय पर समान परिमान किन्तु विप्रीप दिशा में लगने वाले बल योग निकाय में बल आगून उत्पन करते हैं यानी यहां पर भी इस दिविद्रूप में उत्पन होता है बल आगून जिसकी वज़े से ये दिविद्रूप अपने मद्दे बिंदू के सापेक्ष गूम जाता है दोस्तों बल आगून को ग्यात करने का सूत्र होता है बल गुणा बिंदूओं के बीच लंवद्दूरी और जैसा कि हमने अभी लिखा कि दिविद्रूप पर लगने वाला बल है क्यूँ इए इसके अलावा बिंदूओं के बीच लंवद्दूरी जाननी के लिए हम त्रिकोंड मिती का उप्योग करेंगे मान लीजिए कि ये दिविद्रूप विद्रूप शेत्र के साथ थीटा अर्डिगरी का कौंड बनाता है तो अगर हम बिंदू A तथा बिंदू B से एक समकौंड त्रिभुज AC भी बनाए तो इसमें कौंड BAC भी होगा थीटा यानि यहाँ पर दोनों बिंदूओं या आवेशों के भीच लंवद्दूरी है AC जिसका मान होगा 2A sin थीटा तो दोनों ही राशियों का मान बल आगून की फॉर्मला में रखें तो बल आगून ताव आता है QE गुणा 2A sin थीटा दोस्तों यहाँ पर हम 2QA को साथ लिख लेते हैं और अगर आपको याद हो तो यह होता है दूइध्रूव आगून जिसे लिखा जाता है P से यानि बल आगून होगा P E sin थीटा यानि इसे P तता E का सदिश गुणनपल भी कहा जा सकता है यानि P x E आईए अब इस दूइध्रूव की विद्युद शेत्र में विभिन इस्तितियों पर विचार करते हैं जिसमें सबसे पहले आता है जब दूइध्रूव विद्युद शेत्र की दिशा में हो दोस्तों इस परिस्तिति में विद्युद शेत्र तथा दूइध्रूव आगून के वीच बनने वाला कौन होता है 0 डिग्री तो बल आगून का मान होगा P E sin 0 डिग्री और क्योंकि sin 0 डिग्री का मान होता है 0 इसलिए यहां पर बल आगून का मान भी होगा 0 यानि इस केस में दूइध्रूव नहीं भूमेगे अगली परिस्ति है जब दूइध्रूव विद्धूद शेत्र के लंबवत हो दोस्तो इस परिस्ति में विद्धूद शेत्र तथा दूइध्रूव आगून के वीच बनने वाला कौन होता है 90 डिग्री तो बल आगून का मान होगा P E sin 90 डिग्री और क्योंकि sin 90 डिग्री का मान होता है वन इसलिए यहाँ पर बल आगून का मान हो जाएगा P गुणा E आएए अब आज के वीडियो में समझाएगे विशे पर आधारित एक उधारन समझते हैं प्रेश्ण है समान आवेश 2 कुलाम और रिनात्मक 2 कुलाम को 2 सेंटिमीटर की दूरी से अलग करने वाले विद्युद दुविद्रूप को 30 डिग्री के कोंड पर 0.225 न्यूटन प्रती कुलाम के विद्युद शेत्र में रखा गया है दुविद्रूप में उत्पादित बल आगून की गढ़ना करें दोस्तों जैसा कि हमें प्रेश्ण में दिया गया है कि यहाँ पर ये दुविद्रूप विद्युद शेत्र से थीटा यानि 30 डिग्री का कोंड बनाती है तो यहाँ पर हम हमें दीग हुई राशियं लिख लेते हैं जो है क्यू बराबर दो कुलाम इसके अलावा 2A बराबर है 2 cm या फिर इसे लिख सकते हैं 0.02 मीटर इसके अलावा E यानि विद्युद शेत्र है 0.225 न्यूटन प्रिती कूलाम और थीटा एंगल दिया हुआ है 30 डिग्री अब जैसे कि हम जानते हैं कि बल आगून होता है P x E या 2 Q A E sin थीटा तो दोस्तों यहाँ हम सभी राशियों का मान इस समीकरण में रग देते हैं होगा 0.0045 न्यूटन मीटर तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में हमने समझा कि किसी एक सामान बाहिये शेत्र में रखा कोई विद्युत दुद्रू किस प्रकार बल आगून उत्पन करता है हमारे अगले वीडियो में हम शुरू करेंगे अपना अगला अध्याए इस्थिर वैद्युत विभव तथा भारता तब तक के लिए टेक कियर एड़ गुडब्राइ झाल जो जो पूब एब जी स्कूल की चलो स्कूल तुमको भूपाए